नमस्ते, मैं सोमा पाठक, आप सबकी वेल विशर। आज आप लोगों को बताने वाली हूँ आर्केंजल नेथेनियल के बारे में। आर्केंजल नेथेनियल है angel of fire, angel of energy, angel of purification, angel of divinity और ये लाइफ पर्पस के भी एंजल हैं। कहा जाता है कि आर्केंजल नेथेनियल हमारे हार्ट चक्रा को ओपन करने में, हमारे हार्ट चक्रा को एक्सपैंड करने में हेल्प करते हैं, जो हमें आ, हर रोज़ के लाइफ में हमें बहुत ज़रूरी होता है कि हमारा हार्ट चक्रा ओपन हो। हमारा हार्ट चक्रा ओपन होने से हम सभी से बहुत अच्छे से रिलेशन रख सकते हैं। हमारे साथ सभी का रिलेशन बहुत अच्छा होता है, अच्छा रहता है। इनफैक्ट ये आर्केंजल नेथेनियल हमें क्रिस्टल हीलिंग में बहुत हेल्प करते हैं। जो भी क्रिस्टल हीलर्स हैं, हाँ, या आप लोगों ने अगर हीलिंग नहीं भी सीखा है, अगर आप क्रिस्टल यूज़ करते हैं तो आप अभी मैं थोड़ी देर में आप लोगों को आर्केंजल नेथेनियल के सेक्रेड कोड बताने वाली हूँ। आप वो सेक्रेड कोड यूज़ करके, चैंट करके आप क्रिस्टल हीलिंग का इफ़ेक्ट बहुत ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, क्योंकि कहा जाता है कि आर्केंजल नेथेनियल सूर्य के पावर को, सूर्य को, हमारे सन की एनर्जी को, फायर की एनर्जी को रिप्रेजेंट करते हैं और उसी फायर एनर्जी से हमें हीलिंग में हेल्प करते हैं। तो हम जब भी हम क्रिस्टल हीलिंग करते हैं, हम आर्केंजल नेथेनियल को इन्वोक कर सकते हैं और उनको हेल्प प्रे कर सकते हैं कि जिनको भी हम क्रिस्टल हीलिंग दे रहे हैं वो बहुत जल्दी उनका आरोग्यकरण हो। साथ ही साथ ये हमारे पैशन को इग्नाइट करते हैं, हमारे ड्रीम्स को, हम जो भी सपना देखते हैं, जो भी ड्रीम्स देखते हैं, उनमें बिलीव करने में हेल्प करते हैं। हमें हमें खुद को पहचानने में हेल्प करते हैं आर्केंजल नेथेनियल। आर्केंजल नेथेनियल हमें शक्ति देते हैं, हमें हम में वो पावर लाते हैं कि हम अपने ट्रू सेल्फ को पहचान सके, हम खुद को पहचान सके, अपने जो भी सपने हैं, जो भी गोल है वो हम फुलफिल कर सके, वहाँ तक हम पहुँच सके। इसमें भी हमें बहुत हेल्प करते हैं आर्केंजल नेथेनियल। आर्केंजल नेथेनियल हमें जो भी हम स्पिरिचुअल जर्नी में हैं उन सबको अपना लाइफ पर्पस या सोल पर्पस ढूंढने में
हेल्प करते हैं, ताकि हम अच्छे से, अगर हम उनको प्रे करें कि हमारा सोल पर्पस क्या है, हमारा सोल मिशन क्या है, तो वो हमें आइडिया देंगे, वो हमें इनर नोइंग के थ्रू या इनर दूसरे मैसेजेस के थ्रू या साइंस के थ्रू हमें वो समझाएंगे कि हमारा सोल पर्पस या सोल मिशन क्या है। तो ये हमारा लाइफ पर्पस या सोल पर्पस ढूंढने में बहुत मदद करते हैं। नेक्स्ट है, जब हम मेडिटेशन में बैठते हैं तो हमारे हमें ग्राउंडिंग करने में बहुत हेल्प करते हैं।
कहा जाता है कि आर्केंजल नेथेनियल ट्विन फ्लेम थे और इनके जो इनकी जो काउंटर पार्ट थी ऑब्वियसली वो भी एक आर्केंजल थी। उनका नाम आर्केंजलिना आरियाना था। कहा जाता है कि आर्केंजलिना आरियाना को प्रे करने से वो बहुत सेंसिटिव है बच्चों को लेके, स्पेशली जो स्पेशल काइंड के बच्चे होते हैं, ऑटिज़्म बच्चे जो होते हैं, उनको असिस्ट करने के लिए, उनको हेल्प करने के लिए, उनको गाइड करने के लिए बहुत हेल्पफुल होती है। तो जिनको भी जिनके फैमिली में भी अगर कोई ऑटिज़्म बच्चे हैं तो उनके लिए आप लोग आर्केंजलिना अरियाना को प्रे कर सकते हैं ताकि बच्चे स्वस्थ रहे, अच्छे रहे। और ये भी कहा जाता है आर्केंजल नेथेनियल हमारे स्पिरिचुअल कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग करते हैं। स्पिरिचुअल जर्नी में जो भी है, स्पिरिचुअल कनेक्शंस जो है, जैसे ट्विन फ्लेम कनेक्शन या ट्विन फ्लेम जर्नी में जो भी हैं, उनके काउंटर पार्ट्स के साथ उनका स्पिरिचुअल हार्मनी क्रिएट करते हैं, बैलेंस क्रिएट करने में हेल्प करते हैं, उनके साथ कम्युनिकेशन में हेल्प करते हैं और मेडिटेशन में तो वैसे भी हेल्प करते ही हैं। अगर आप लोग चाहें तो आर्केंजल नेथेनियल को इसलिए भी एक लाइफ में बैलेंस लाने के लिए, स्पिरिचुअली ग्रो करने के लिए और अपने काउंटर पार्ट के साथ अच्छे से हारमोनियस रिलेशनशिप में रहने के लिए, हारमोनियस कनेक्शन में रहने के लिए भी आप प्रे कर सकते हैं। तो आर्केंजल्स को प्रे करना बहुत ही इजी होता है। मेनली आर्केंजल्स को या एंजल्स को जब भी आप प्रे करें, कॉल करें, आप प्योर मन से, दिल से, विश्वास के साथ कीजिए, ताकि आपका विश अवश्य पूरा होने वाला है, उन्होंने सुन लिया है और आपका विश फुलफिलमेंट ज़रूर होगा। ऐसे इंटेंशन रख के अगर आप एंजल्स को प्रे करेंगे तो आपका विश ज़रूर पूरा होगा, आपको हेल्प ज़रूर मिलेगा। और अगर आप आ, सीखना चाहते हैं रेकी, मैं रेकी फर्स्ट डिग्री के साथ फ्री में एंजल थेरेपी कराती हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप सीखना चाहते हैं तो फिर मेरे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। और भी
रेकी के कोर्सेज हैं, रेकी के first reiki first degree, second degree and master level, numerology prediction करवा सकते हैं, डिस्टेंस हीलिंग करवा सकते हैं, न्यूमरोलॉजी कोर्स कर सकते हैं, basic and advance crystal course, basic advance and mastership कर सकते हैं क्रिस्टल में। साथ आप लोग बहुत पॉजिटिव रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.